नमस्ते और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the lab rats में। आज का लेक्चर टॉपिक है lac operon और ये वीडियो इसका पार्ट टू है रेगुलेशन ऑफ lac operon. अच्छा, जिन लोगों ने इस वीडियो का पार्ट वन नहीं देखा है पहले तो आप उसे देख लीजिए ताकि आपको आज का लेक्चर समझने में आसानी हो। साथ ही साथ आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोज़ के बारे में अपडेट मिलती रहे। इस लेक्चर के पार्ट वन में हमने ये सारे टॉपिक्स डिस्कस किए थे, gene expression and how it is affected, basic terminologies related to gene expression and lac operon, organisation of lac operon, function of lac operon genes. इसके अलावा आगे के जो दो टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं वो है regulation of lac operon, lac operon gene mutants. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रेगुलेशन ऑफ lac operon और इसके अंडर जो जो टॉपिक्स आज डिस्कस होंगी वो हैं negative regulation of lac operon, positive regulation of lac operon, CAP-cAMP complex, leaky expression of lac operon genes और उसके बाद इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स को हम डिस्कस करेंगे। Negative regulation of lac operon means ऐसे कौन से कंडीशन होते हैं जिसमें lac operon genes का एक्सप्रेशन नहीं होगा। Negative regulation generally lac repressor protein के थ्रू मेंटेन होता है। जनरली इंड्यूसर के एब्सेंस में लैक रिप्रेसर प्रोटीन के कारण lac operon genes का एक्सप्रेशन नहीं होता, जिसे हम Negative regulation बोलते हैं। इसका ओवरऑल मैकेनिज्म क्या है? ये जीन ऑर्गेनाइजेशन है lac operon का, जिसे हमने ऑलरेडी बहुत अच्छे से पार्ट वन में डिस्कस किया है, आप इसे वहां पे रेफर कर सकते हैं। लैक आई यानी कि रिप्रेसर प्रोटीन एक कॉन्स्टिट्यूटिव जीन है और ये सेल में हमेशा ही एक्सप्रेस होते रहता है। रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर सीक्वेंस पे बाइंड करता है, जिसके साथ साथ वो प्रोमोटर के भी कुछ सीक्वेंसेस को ओवरलैप कर लेता है। ये वो सीक्वेंसेस होते हैं जो आरएनए पॉलीमरेज की बाइंडिंग के लिए ज़रूरी होते हैं। इसलिए जब तक रिप्रेसर प्रोटीन लैक ऑपरेटर पे बाइंड रहता है और साथ ही साथ लैक प्रमोटर के सीक्वेंसेस को ओवरलैप करता है, उस दौरान आरएनए पॉलीमरेज ना तो लैक प्रमोटर पे बाइंड हो सकता है, ना ही वो lac operon के जीन्स का एक्सप्रेशन इनिशिएट कर सकता है। तो ये ओवरऑल मैकेनिज्म जिसमें इंड्यूसर के एब्सेंस में lac repressor protein lac operon genes के एक्सप्रेशन को इनहिबिट करके रखता है, इसे हम Negative regulation बोलते हैं। ऐसे और भी कंडीशन है जिसमें इंड्यूसर के प्रेजेंट रहते हुए भी lac operon जीन का एक्सप्रेशन नहीं होगा, और ये कौन से कंडीशंस होते हैं ये आगे के आने वाले स्लाइड्स में हम डिस्कस करेंगे। Positive regulation of lac operon. Positive regulation system ये इंश्योर करता है कि lac operon genes का एक्सप्रेशन हाई लेवल पे तभी होगा जब मीडिया में कार्बन सोर्स के फॉर्म में सिर्फ लैक्टोज प्रेजेंट होगा। It means अगर लैक्टोज के साथ साथ ग्लूकोज भी प्रोवाइड किया जाए मीडिया में तो ऐसे कंडीशन में lac operon genes का एक्सप्रेशन नहीं होता है। इसका रीजन क्या है? ग्लूकोज एक सिंपल कार्बन सोर्स है जो कि डायरेक्टली ग्लाइकोलिटिक पाथवे के थ्रू एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकता है। साथ ही साथ ग्लाइकोलिटिक पाथवे के जो एंजाइम्स होते हैं वो कॉन्स्टिट्यूटिव जीन के प्रोडक्ट्स होते हैं, इसलिए ग्लूकोज को यूटिलाइज करना E. coli cells के लिए एनर्जेटिकली फेवरेबल होता है।
वहीं पे अगर हम कोई ऐसे शुगर्स के एग्जांपल लें जैसे कि लैक्टोज, अरेबिनोज या दूसरा शुगर जो ग्लूकोज के कंपैरिजन में थोड़े कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है, इन्हें यूटिलाइज करने के लिए सबसे पहले इन्हें सिंपलर फॉर्म में ब्रेक डाउन करना होता है, जिसके लिए सेल को एडिशनल एंजाइम्स की एक्सप्रेशन की ज़रूरत होती है। इसलिए इन्हें यूटिलाइज करना एनर्जेटिकली अनफेवरेबल तब हो जाता है जब ऑलरेडी एक सिंपल कार्बन सोर्स प्रेजेंट है। इसलिए इस वेस्टेज ऑफ एनर्जी को रोकने के लिए जब मीडिया में ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों प्रेजेंट होते हैं तो E. coli cells ग्लूकोज को as a carbon source utilise करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। इसके अलावा और भी बहुत से मॉलिक्यूलर सिग्नलिंग्स इन्वॉल्व हैं जिसके कारण ग्लूकोज के प्रेजेंस में lac operon genes का एक्सप्रेशन नहीं होता है और सेल्स जो हैं वो लैक्टोज को यूटिलाइज नहीं करते हैं। इन सारे मैकेनिज्म को हम वन बाय वन आगे की स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे। तो अभी देखते हैं lac operon के positive regulation का मैकेनिज्म। यहाँ तक के स्टेप हमने Negative regulation के दौरान ही देखा था। ये जो रेक्टेंगल बॉक्स है ये सेल के अंदर के इवेंट्स को रिप्रेजेंट करेगा और ये बाहर के जो स्पेस है ये मीडियम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि वो ग्रोथ मीडियम जिसमें E. coli cells जो हैं वो ग्रो कर रहे हैं। अगर इस मीडियम में लैक्टोज मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं, वो मॉलिक्यूल सेल के अंदर एम प्रोटीन के हेल्प से एक्टिवली ट्रांसपोर्ट होंगे। एम प्रोटीन या फिर लैक परमिएज E. coli के साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होते हैं और ये हेल्प करते हैं मीडिया से लैक्टोज मॉलिक्यूल्स को एक्टिवली सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट करने में। सेल के अंदर ये lactose molecule beta galactosidase enzyme के प्रेजेंस में एलोलैक्टोज में कन्वर्ट होंगे। ये एलोलैक्टोज जो है ये एक्टिव इंड्यूसर होते हैं lac operon के, जो कि lac operon को इंड्यूस करके उसके जीन के एक्सप्रेशन को इनिशिएट करते हैं। यानी कि जो हमारा मेन इंड्यूसर है वो एलोलैक्टोज है, ना कि लैक्टोज मॉलिक्यूल। ओके, तो अब ये एलोलैक्टोज मॉलिक्यूल रिप्रेसर प्रोटीन से बाइंड होगा। इस बाइंडिंग के कारण रिप्रेसर के शेप में चेंजेस आते हैं जिसे हम एलोस्टेरिक शिफ्ट बोलते हैं। इस शेप में चेंजेस आने के कारण रिप्रेसर प्रोटीन जो है वो इनएक्टिवेट हो जाता है, जिसके कारण इसकी ऑपरेटर सीक्वेंस से बाइंड होने की एफिनिटी लूज हो जाती है और ये ऑपरेटर सीक्वेंस पे बाइंड नहीं कर पाता है। अब जैसा कि हमने पहले पढ़ा था, जब रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर पे बाइंड होता था तो साथ ही साथ ये ब्लैक प्रमोटर के आरएनए पॉलीमरेज बाइंडिंग साइट को भी ओवरलैप कर लेता था। अब क्योंकि रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर पे बाइंड नहीं हो रहा है तो आरएनए पॉलीमरेज की बाइंडिंग साइट जो है वो अब फ्री है और आरएनए पॉलीमरेज ईजिली आके यहाँ पे बाइंड कर सकता है। बट लैक प्रमोटर जो होता है वो एक वीक प्रमोटर है और ये ईजिली आरएनए पॉलीमरेज से बाइंड करके और बहुत high level of lac operon के एक्सप्रेशन को शो नहीं करता है।
इसे स्ट्रॉन्ग प्रमोटर बनाने के लिए एक कॉम्प्लेक्स की ज़रूरत होती है जिसे हम CAP-cAMP complex बोलते हैं। ये कॉम्प्लेक्स जो होता है वो कैप साइट पे बाइंड होता है, जहाँ पे बाइंड होने के बाद ये लैक प्रमोटर को एक स्ट्रॉन्ग प्रमोटर बनाता है और आरएनए पॉलीमरेज को ईजिली रिक्रूट करता है लैक प्रमोटर पे, जहाँ पे बाइंड होने के बाद आरएनए पॉलीमरेज lac operon के जीन्स का ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट करता है और पॉलीजेनिक एमआरएनए बनाता है। अब पॉलीजेनिक एमआरएनए या पॉलीसिस्ट्रॉनिक एमआरएनए ऐसे एमआरएनए होते हैं जिनमें एक से ज़्यादा जीन के लिए आरएनए सीक्वेंसेस प्रेजेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे देखें तो इस एक एमआरएनए में लैक जेड, लैक वाई और लैक ए तीनों के ही एमआरएनए सीक्वेंसेस प्रेजेंट है, इसलिए ये भी एक पॉलीजेनिक एमआरएनए का एग्जाम्पल हो गया। इस पॉलीजेनिक एमआरएनए का जब ट्रांसलेशन होगा तो lac operon के ये जीन क्लस्टर के तीनों जीन के प्रोडक्ट्स बनेंगे, यानी बीटा गैलेक्टोसिडेज, एम प्रोटीन या फिर lac permease and beta galactoside trans acetylase. तो ये है ओवरऑल प्रोसीजर lac operon के positive regulation का। So CAP-cAMP complex lac operon के positive regulation को किस तरीके से अफेक्ट करता है? कैप यानी कि कैटाबोलाइट जीन एक्टिवेटर प्रोटीन, इसे हम एक्चुअली सीआरपी प्रोटीन के नाम से जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म है CAMP रिसेप्टर प्रोटीन। CAMP क्या है? Cyclic adenosine monophosphate. So cap और कैंप मॉलिक्यूल मिलके एक ऐसे एक्टिव कॉम्प्लेक्स को फॉर्म करते हैं जो कि आरएनए पॉलीमरेज को लैक प्रमोटर पे रिक्रूट करके lac operon के जीन के एक्सप्रेशन में हेल्प करते हैं। CAP-cAMP complex के एब्सेंस में लैक प्रमोटर एक वीक प्रमोटर में कन्वर्ट हो जाता है। सो वीक प्रमोटर क्या होता है? वीक प्रमोटर ऐसे प्रमोटर्स को बोला जाता है जिसपे आरएनए पॉलीमरेज की बाइंडिंग फ्रीक्वेंसी बहुत लो होती हो। सो, ऐसे कंडीशन में वीक प्रमोटर जिस भी जीन को रेगुलेट करते हैं उस जीन का एक्सप्रेशन बहुत लो होता है। CAP-cAMP complex के बाइंडिंग के कारण lac operon जीन का ट्रांसक्रिप्शन जो है वो 50 फोल्ड यानी कि 50 गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। सो पॉइंट वन और पॉइंट टू देख के इसका ये आउटकम है कि CAP-cAMP complex के एब्सेंस में lac operon जीन जो है वो कंप्लीटली शट डाउन नहीं होते हैं, लेकिन इनका एक्सप्रेशन इतना डाउन रेगुलेट हो जाता है कि सेल में इनके प्रोडक्ट्स नेग्लिजिबल कॉन्सेंट्रेशन में प्रेजेंट होते हैं। सो ओवरऑल देखा जाए तो lac operon के प्रॉपर रेगुलेशन के लिए लैक रिप्रेसर प्रोटीन साथ साथ CAP-cAMP complex दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल ऐसा कंडीशन जहां lac operon में ऑपरेटर साइट पे रिप्रेसर प्रोटीन बाइंड किए हुए हैं, उस कंडीशन में CAP-cAMP complex का उस lac operon पे बहुत कम इफेक्ट होता है, यानी कि उस कंडीशन में CAP-cAMP complex प्रेजेंट रहेगा कैप साइट पे तो भी lac operon के जीन का एक्सप्रेशन बहुत लो होगा।
दूसरा कंडीशन, अगर cap cAMP complex cap site पे प्रेजेंट नहीं है तो ऐसे कंडीशन पे लैक लैक रिप्रेसर प्रोटीन अगर ऑपरेटर से डिसोसिएट हो जाता है तो भी lac operon के जीन्स का एक्सप्रेशन बहुत लो होगा। सो overall ये आउटकम है, ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि lac operon के जीन का हाई लेवल पे एक्सप्रेशन के लिए CAP-cAMP complex का कैप साइट पे बाइंड होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, साथ ही साथ रिप्रेसर प्रोटीन का ऑपरेटर से डिसोसिएट होना भी ज़रूरी है और ये दोनों ही इवेंट्स एक साथ होंगे तो ही lac operon genes का एक्सप्रेशन बहुत ही हाई लेवल पे होगा। अब देखते हैं ग्लूकोज का कॉन्सेंट्रेशन किस तरीके से CAP-cAMP complex के फॉर्मेशन को अफेक्ट करता है। पहला कंडीशन है जब ग्लूकोज एब्सेंट हो, यानी कि positive regulation के दौरान क्या होता है। एंजाइम थ्री जी एल सी जो है वो एंजाइम एडिनाइलेट साइक्लेज को एक्टिवेट करता है। एक्टिवेटेड एडिनाइलेट साइक्लेज जो है वो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट में कन्वर्ट करता है और cyclic adenosine monophosphate catabolite activator protein के साथ बाइंड करके CAP-cAMP complex बनाते हैं। कैप प्रोटीन जो कि एक होमोडाइमर प्रोटीन है और इसके पास कैंप और डीएनए दोनों के लिए बाइंडिंग साइट है। एक कैप प्रोटीन दो कैंप मॉलिक्यूल से बाइंड कर सकता है। इसी तरीके से दो कैप मॉलिक्यूल और चार कैंप मॉलिक्यूल मिलके एक्टिव CAP-cAMP complex बनाते हैं। ये CAP-cAMP complex lac operon के कैप साइट पे जाके बाइंड होते हैं, जहां से ये लैक प्रमोटर पे आरएनए पॉलीमरेज को रिक्रूट करते हैं। आरएनए पॉलीमरेज प्रमोटर पे बाइंड होने के बाद lac operon के जीन्स का ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएट करता है और उनके एक्सप्रेशन में हेल्प करता है। इस तरीके से ग्लूकोज के एब्सेंस में CAP-cAMP complex बनते हैं और lac operon के जीन के एक्सप्रेशन में हेल्प करते हैं। अब ग्लूकोज जब प्रेजेंट होता है तब क्या होता है? ग्लूकोज के प्रेजेंस में एंजाइम थ्री जी एल सी जो होता है वो इनएक्टिवेट हो जाता है, जिसके कारण आगे के ये सारे प्रोसीजर जो हैं वो भी नहीं होते हैं और ना ही lac operon के जीन का एक्सप्रेशन होता है। इसीलिए ग्लूकोज के प्रेजेंस में जब मीडिया में लैक्टोज प्रेजेंट होता है तो भी lac operon के जीन का एक्सप्रेशन नहीं होता है या फिर बहुत नेग्लिजिबल लेवल पे उनका एक्सप्रेशन होता है, क्योंकि CAP-cAMP complex नहीं बन पाते हैं। इस फिगर के हेल्प से एक बार फिर से हम थोड़ा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से ग्लूकोज का कॉन्सेंट्रेशन जो है वो lac operon के जीन के एक्सप्रेशन को अफेक्ट करता है। पहला कंडीशन है जिसमें हमने ग्लूकोज का कॉन्सेंट्रेशन लो रखा है और लैक्टोज का कॉन्सेंट्रेशन हाई रखा है। तो पहले कंडीशन में क्या होगा? लो ग्लूकोज कॉन्सेंट्रेशन के कारण E. coli के सेल में साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट मॉलिक्यूल्स का कॉन्सेंट्रेशन हाई होगा, जिसके कारण ढेर सारे CAP-cAMP complex बनेंगे और कैप साइट पे बाइंड हो जाएंगे।
दूसरा, जब लैक्टोज का कॉन्सेंट्रेशन बहुत हाई है तो बहुत सारे एलोलैक्टोज भी बनेंगे और लैक रिप्रेसर को इनएक्टिवेट करेंगे, जिसके कारण हमारा ऑपरेटर सीक्वेंस से लैक रिप्रेसर जो है वो बाइंड नहीं कर पाएगा और डिसोसिएट भी हो जाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा कि CAP-cAMP complex जो है वो आरएनए पॉलीमरेज को लैक प्रमोटर पे रिक्रूट करेंगे और lac operon के जीन्स के एक्सप्रेशन को ऑन करेंगे। अब दूसरा कंडीशन क्या है, यहाँ पे हमने ग्लूकोज के कॉन्सेंट्रेशन को भी हाई रखा है और लैक्टोज के कॉन्सेंट्रेशन को भी हाई रखा है। तो हाई ग्लूकोज कॉन्सेंट्रेशन के केस में E. coli के सेल में सी ए एम पी मॉलिक्यूल का कॉन्सेंट्रेशन लो होगा, जिसके कारण CAP-cAMP complex नहीं बन पाएंगे और वो कैप साइट पे बाइंड नहीं हो पाएंगे। अब दूसरा, जहाँ पे लैक्टोज बहुत सारा प्रेजेंट है तो ये एलोलैक्टोज बनाएगा और रिप्रेसर प्रोटीन को डिसोसिएट कर, कर देगा। इस कंडीशन में क्या देखा हमने कि भले ही लैक रिप्रेसर जो है वो डिसोसिएट हो गया ऑपरेटर सीक्वेंस से, लेकिन CAP-cAMP complex तो नहीं बन पाया, जिसके कारण प्रमोटर साइट पे आरएनए पॉलीमरेज रिक्रूट नहीं हो पाया और lac operon के जीन्स का ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो पाया। तो इससे क्या प्रूव होता है कि lac operon के जीन के एक्सप्रेशन के लिए सिर्फ रिप्रेसर का डिसोसिएट हो जाना या सिर्फ CAP-cAMP complex का बाइंड हो जाना ही ज़रूरी नहीं है, इन दोनों ही कंडीशंस का होना ज़रूरी है। मतलब कि लैक रिप्रेसर का डिसोसिएशन भी ज़रूरी है, साथ ही साथ CAP-cAMP complex का कैप साइट पे बाइंड होके आरएनए पॉलीमरेज का रिक्रूट करना भी ज़रूरी है। इसीलिए lac operon के जीन्स का हाई लेवल में एक्सप्रेशन तभी अचीव हो सकता है जब मीडिया में ग्लूकोज का लेवल लो हो और लैक्टोज का लेवल हाई हो। तो यहाँ से अब हम क्लियरली समझ गए किस तरीके से ग्लूकोज का कॉन्सेंट्रेशन जो है वो अफेक्ट करता है lac operon के जीन्स के एक्सप्रेशन में। आइसोप्रोपाइल थायोगैलेक्टोसाइड या आईपीटीजी lac operon का आर्टिफिशियल इंड्यूसर है। सो बेसिकली मीडिया में जब हम लैक्टोज प्रोवाइड करते हैं तो वो सेल में एक्टिवली ट्रांसपोर्ट होता है, जहाँ पे वो एलोलैक्टोज में कन्वर्ट होता है और lac operon genes के को इंड्यूस करता है। साथ ही साथ लैक्टोज कार्बन सोर्स भी है, तो ये सेल में मेटाबोलाइज हो गए सेल को एनर्जी भी प्रोवाइड करता है। इसलिए एक सर्टेन पॉइंट के बाद मीडिया से लैक्टोज मॉलिक्यूल कंप्लीटली एग्जॉस्ट हो जाते हैं, जिसके बाद lac operon genes का एक इंडक्शन नहीं होता है। इसलिए हमें एक ऐसे इंड्यूसर की ज़रूरत थी जो lac operon genes को ज़्यादा देर तक एक्सप्रेस करा के उसके प्रोडक्ट्स ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने में हेल्प कर सके, या फिर कोई भी दूसरा जीन जो कि lac operon के मशीनरी के थ्रू अगर कंट्रोल हो रहा है और हमें उस जीन को लार्ज क्वांटिटी में बनाने की ज़रूरत है, तो ऐसे कंडीशन में हमें एक ऐसे इंड्यूसर की ज़रूरत थी जो इस मशीनरी के थ्रू उस जीन को ज़्यादा देर तक एक्सप्रेस कर सके और ज़्यादा अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बना सके। तो ऐसे कंडीशन में डिफरेंट केमिकल कंपाउंड्स की जब स्क्रीनिंग हुई तो आईपीटीजी एक आइडियल इंड्यूसर की तरह आइडेंटिफाई हुआ। सो, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो आईपीटीजी को एक आइडियल इंड्यूसर बनाते हैं और एलोलैक्टोज से बेटर इंड्यूसर बनाते हैं?
पहला पॉइंट है कि एलोलैक्टोज को मिमिक करता है। इन दोनों के शेप समहाउ सिमिलर हैं और ये भी सेल के अंदर एंटर होकर रिप्रेसर प्रोटीन से बाइंड करके उसके शेप में चेंजेस लाता है, जिसके कारण वो ऑपरेटर सीक्वेंस से बाइंड नहीं कर पाता। इसके अलावा ये एलोलैक्टोज से ज़्यादा स्टेबल है। साथ ही साथ इसे सेल में एंटर होने के लिए लैक परमिएज एंजाइम की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि लैक्टोज के केस में हम देखते हैं कि उसे सेल में एंटर होने के लिए लैक परमिएज एंजाइम की ज़रूरत होती है, लेकिन आईपीटीजी के केस में इसे लैक परमिएज एंजाइम की ज़रूरत नहीं होती है सेल में एंटर होने के लिए। और लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि E. coli सेल में ये मेटाबोलाइज नहीं हो सकता। सो बेसिकली लैक्टोज मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो तो मेटाबोलाइज हो जाते हैं, जिसके कारण एक सर्टेन पॉइंट के बाद वो एग्जॉस्ट हो जाते हैं, लेकिन आईपीटीजी जो है वो मेटाबोलाइज नहीं हो पाता, जिसके कारण ये सेल में बहुत देर तक प्रेजेंट रह के ज़्यादा देर तक lac operon genes को इंड्यूस करके लार्ज अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बना सकता है। इस तरीके से आईपीटीजी एक आइडल इंड्यूसर की तरह काम करता है और lac operon मशीनरी के थ्रू जो भी जीन कंट्रोल होता है उस जीन को ज़्यादा देर तक एक्सप्रेस करके लार्ज अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बनाने में हेल्प करता है।
अब ये एक क्वेश्चन है जो DBT के एंट्रेंस में पूछा गया है 2016 में, क्वेश्चन नंबर 68 है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इन चार में से कौन सा ऑप्शन जो है वो आईपीटीजी और लैक्टोज के कंटेक्स्ट में सही नहीं है। पहला ऑप्शन है IPTG is analogous to lactose. तो यस, आईपीटीजी जो है उसका फंक्शन सिमिलर है लैक्टोज के, वो दोनों का काम एक ही है E. coli के अंदर। दूसरा है both IPTG and lactose are inducers of lac operon. तो यस, ये पहले पॉइंट से ही क्लियर है कि ऑब्वियसली लैक्टोज जो है वो हमारा इंड्यूसर है, एलोलैक्टोज बनाता है और वो एक्टिव इंड्यूसर की तरह काम करता है और lac operon को इंड्यूस करने में हेल्प करता है। सेम हमारा आईपीटीजी का भी काम है, ये भी हमारा इंड्यूसर ही है और ये भी रिप्रेसर प्रोटीन को इनएक्टिवेट करके lac operon को इंड्यूस करने में हेल्प करता है। थर्ड ऑप्शन है IPTG is not metabolized while lactose is metabolized by cells. तो यस, E. coli सेल्स में लैक्टोज जो है as a carbon source utilize हो जाता है, साथ ही साथ लैक्टोज जो है वो अपना आइसोमेरिक फॉर्म एलोलैक्टोज बनाता है, उसका भी अपना एक हाफ लाइफ है जिसके बाद वो डिग्रेड हो जाता है और यानी कि कंप्लीटली लैक्टोज जो है वो मेटाबोलाइज हो जाता है सेल में, लेकिन आईपीटीजी जो है वो स्टेबल है और ये मेटाबोलाइज नहीं होता है सेल में। Now fourth option, both IPTG and lactose need permease for entry into cell. तो ये ऑप्शन गलत है क्योंकि लैक्टोज को एंटर करने के लिए परमिएज एंजाइम की जरूरत होती है, बट आईपीटीजी को जरूरत नहीं होती है। तो उसके हिसाब से हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। फोर्थ ऑप्शन जो है वो लैक्टोज के कंटेक्स्ट में सिर्फ सही है, जबकि आईपीटीजी के कंटेक्स्ट में ये सही नहीं है।
Leaky expression of lac operon, ये एक छोटा सा और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, पर इसको जानने से पहले कुछ चीज़ें हम डिस्कस करते हैं कि हम इतने देर से lac operon के बारे में पढ़ रहे हैं और हम बार बार ये रिपीट कर रहे हैं कि मीडिया में जब लैक्टोज प्रेजेंट होगा as a sole carbon source, वो लैक्टोज सेल के अंदर एक्टिवली ट्रांसपोर्ट होगा, एलोलैक्टोज में कन्वर्ट होगा और lac operon को इंड्यूस करेगा और इस तरीके से lac operon के जीन्स का एक्सप्रेशन होगा। पर हम ये सारी चीज़ें भूल रहे हैं या फिर हम नोटिस नहीं कर रहे हैं कि lac operon के को इंड्यूस करने के लिए लैक्टोज को जब एक्टिवली ट्रांसपोर्ट करना होता है सेल में, उस ट्रांसपोर्ट के लिए जिस एंजाइम की ज़रूरत होती है वो खुद lac operon में प्रेजेंट है, यानी लैक परमिएज एंजाइम खुद lac operon के जीन का पार्ट है। सेकेंड, लैक्टोज को एलोलैक्टोज में कन्वर्ट करने के लिए यानी कि एक्टिव इंड्यूसर में कन्वर्ट करने के लिए जिस एंजाइम की ज़रूरत है, बीटा गैलेक्टोसिडेज एंजाइम, वो भी lac operon जीन का प्रोडक्ट है। अब क्वेश्चन ये है कि lac operon को इंड्यूस करने के लिए lac operon के ही जीन प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है, पर बिना इंड्यूस किए उसके प्रोडक्ट सेल में आएंगे कैसे? ये सारी चीज़ें, ये सारे जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर होंगे हमारे leaky expression of lac operon topic को पढ़ने के बाद। एक वाइल्ड टाइप E. coli जो होता है, अगर उसे ग्लूकोज कंटेनिंग मीडिया में हम ग्रो कराते हैं, उस कंडीशन में हमने पहले ही डिस्कस किया है कि हाँ, ग्लूकोज के कंडीशन में जब CAP-cAMP complex नहीं बनता है, इसका मतलब ये नहीं होता है कि lac operon completely shut down हो जाता है, वो कभी भी एक्सप्रेस नहीं करता होगा। तो ग्लूकोज के प्रेजेंस में, ग्लूकोज कंटेनिंग मीडिया में जब E. coli ग्रो करता रहता है, उस दौरान भी बहुत लो लेवल ऑफ एक्सप्रेशन होता है lac operon का, और उसके प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल अमाउंट में बनते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बीटा गैलेक्टोसिडेज एंजाइम का एग्जाम्पल लेते हैं तो हर एक सेल में ऑन एन एवरेज दो से तीन मॉलिक्यूल ऑफ बीटा गैलेक्टोसिडेज ही प्रेजेंट होता है। वहीं पे उसी सेल को जब हम लैक्टोज के प्रेजेंस में ग्रो कराते हैं तो वहाँ पे थाउजेंड फोल्ड इंक्रीज होता है इन प्रोडक्ट्स में, यानी कि एक एक सेल में लगभग तीन हजार मॉलिक्यूल्स मिलते हैं बीटा गैलेक्टोसिडेज एंजाइम के। तो इतना ड्रास्टिक चेंज आता है लैक्टोज में ग्रो करने में और ग्लूकोज में ग्रो करने में। ये जो लो लेवल ऑफ एक्सप्रेशन होता रहता है lac operon का इंड्यूसर के एब्सेंस में भी, इसे हम लीकी एक्सप्रेशन बोलते हैं। ये ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जो रिप्रेसर प्रोटीन होता है उसका अपना एक हाफ लाइफ होता है, वो जब ऑपरेटर से बाइंड होता है तो वो वहीं पे बाइंड नहीं रहता है, उसका अपना एक हाफ लाइफ है जिसके बाद वो डिग्रेड हो जाएगा, ऑपरेटर से वो हट जाएगा और दूसरा रिप्रेसर प्रोटीन आके ऑपरेटर पे बाइंड होगा।
अब Leaky expression को एक बार डायग्रामेटिकली समझते हैं। लैक रिप्रेसर प्रोटीन जो है वो सेल में कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्सप्रेस होते रहता है। ये रिप्रेसर प्रोटीन जो है वो लैक ऑपरेटर पे बाइंड करके lac operon को नेगेटिवली रेगुलेट करके रखता है। रिप्रेसर प्रोटीन का अपना एक हाफ लाइफ है और लाइफ टाइम कंप्लीट करने के बाद वो ऑपरेटर सीक्वेंस से डिसोसिएट हो जाता है और एक नया रिप्रेसर प्रोटीन जाकर ऑपरेटर पे बाइंड कर जाता है। ये एक रिप्रेसर प्रोटीन के डिसोसिएट और दूसरे रिप्रेसर प्रोटीन के ऑपरेटर पे बाइंड होने के बीच का जो टाइम विंडो है, इसके दौरान अगर कोई आरएनए पॉलीमरेज लैक प्रमोटर पे बाइंड करता है तो वो उसके बाद lac operon के जीन का ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएट करता है, जिसके बाद ये जीन प्रोडक्ट सेल में बन जाते हैं। तो इंड्यूसर के एब्सेंस में ये जो ओवरऑल मैकेनिज्म के थ्रू lac operon के जीन प्रोडक्ट सेल में बन रहे हैं, इसे हम Leaky expression बोलते हैं। Leaky expression के कारण हमेशा ही बहुत लो कॉन्सेंट्रेशन में ही सही, लेकिन lac operon के जीन प्रोडक्ट सेल में प्रेजेंट होते हैं। पर ये लो कॉन्सेंट्रेशन इतना सफिशिएंट अमाउंट होता है कि वो इनिशियली lac operon को इंड्यूस करने में हेल्प कर सके। मतलब जो भी लैक परमिएज बना या लैक बीटा गैलेक्टोसिडेज एंजाइम बना, वो लो कॉन्सेंट्रेशन में होने के बाद भी इतना सफिशिएंट होता है कि वो लैक्टोज को एक्टिवली सेल में ट्रांसपोर्ट कर सके या लैक्टोज को एलोलैक्टोज में कन्वर्ट कर सके और इनिशियली lac operon के जीन को इंड्यूस करने में हेल्प कर सके। तो इस तरीके से lac operon को इनिशियली इंड्यूस करने में Leaky expression जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब एक बार ओवरऑल नेगेटिव और positive regulation को समराइज करते हैं और देखते हैं कि किन किन कंडीशन में lac operon के जीन्स का एक्सप्रेशन होगा, यानी कि किन किन कंडीशन में lac operon ऑन रहेगा। पहला कंडीशन है ग्लूकोज ओनली, यानी कि मीडिया में जब सिर्फ ग्लूकोज प्रेजेंट होगा उस कंडीशन में क्या होगा। तो लैक्टोज जब मीडिया में प्रेजेंट नहीं होगा, सिर्फ ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, उस कंडीशन में एलोलैक्टोज का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा जो कि एक्टिव इंड्यूसर है। एलोलैक्टोज के एब्सेंस में lac operon इंड्यूस नहीं हो पाएगा और ना ही उसके जीन का एक्सप्रेशन ऑन होगा। इसलिए इस कंडीशन में जब मीडिया में सिर्फ ग्लूकोज प्रेजेंट है, lac operon ऑफ रहेगा। दूसरा कंडीशन है ग्लूकोज प्लस लैक्टोज। जब मीडिया में ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों ही प्रेजेंट होगा तो क्या ये लैक्टोज हेल्प करेगा lac operon को ऑन रहने में? तो इसको हमने पहले ही प्रीवियस स्लाइड्स में डिस्कस किया है कि जब मीडिया में ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों ही प्रोवाइड किया जाता है तो उस कंडीशन में E. coli cells जो होते हैं वो ग्लूकोज को as a carbon source prefer करते हैं। इसके रीजंस हैं, पहला तो ये कि ग्लूकोज एक सिंपल कार्बन सोर्स है, ईजिली ये ग्लाइकोलिटिक पाथवे के थ्रू एनर्जी में कन्वर्ट हो सकता है। दूसरा रीज़न ये है कि ग्लूकोज कॉन्सेंट्रेशन जब हाई होता है उस केस में सेल में साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट का लेवल लो हो जाता है, जिसके कारण CAP-cAMP complex नहीं बनता है और lac operon के जीन्स का ट्रांसक्रिप्शन ऑन नहीं हो पाता है। इसलिए इस कंडीशन में जब ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों ही प्रेजेंट होगा तो lac operon ऑफ रहेगा।
यहाँ पे एक और पॉइंट नोट करना है कि जब ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों ही मीडिया में प्रेजेंट होगा तो lac operon कब तक ऑफ रहेगा। जब तक ग्लूकोज प्रेजेंट रहेगा मीडिया में तब तक lac operon ऑफ रहेगा, लेकिन जैसे ही मीडिया से ग्लूकोज एग्जॉस्ट हो जाएगा E. coli सेल के पास ऑप्शन रहेगा कि वो अब लैक्टोज को as a carbon source utilise करना स्टार्ट कर दे। इस कंडीशन में ग्लूकोज जब एब्सेंट है, ग्लूकोज खत्म हो चुका है, एग्जॉस्ट हो चुका है मीडिया से, तो सेल में सी ए एम पी का लेवल भी राइज हो जाता है, जिसके कारण CAP-cAMP complex भी बहुत एम्पल अमाउंट में फॉर्म हो जाते हैं और आर एन ए पॉलीमरेज को लैक प्रमोटर पे रिक्रूट भी करते हैं। साथ ही साथ लैक्टोज भी सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट होता है और इस कंडीशन में lac operon जो होता है वो ऑन हो जाता है, उसके जीन का एक्सप्रेशन ऑन हो जाता है। पर यहाँ पे ऑप्शन ये था कि ग्लूकोज और लैक्टोज जब दोनों ही प्रेजेंट होंगे तब क्या होगा, तब ऑब्वियसली lac operon जो है वो ऑफ रहेगा। तीसरा कंडीशन है जब लैक्टोज, सिर्फ लैक्टोज प्रेजेंट होगा तब क्या होगा। उस कंडीशन में लैक्टोज सेल के अंदर एक्टिवली ट्रांसपोर्ट होगा, एलोलैक्टोज बनाएगा और lac operon को इंड्यूस करेगा। इन शॉर्ट इस कंडीशन में lac operon जो है वो ऑन रहेगा। अभी अगर हम सेकंड कंडीशन की बात करें जहां ग्लूकोज और लैक्टोज जब दोनों प्रेजेंट होता है तो E. coli सेल ग्लूकोज को as a carbon source prefer करता है, वहां पे इस कंडीशन को हम कैटाबोलाइट रिप्रेशन बोलते हैं। कैटाबोलाइट रिप्रेशन मैकेनिज्म जो है वो ये इंश्योर करता है कि सेल हमेशा इजी और प्रेफर्ड कार्बन सोर्स को यूटिलाइज करे, एनर्जी सोर्स को यूटिलाइज करे। इसलिए ग्लूकोज जो कि एक प्रेफर्ड एनर्जी सोर्स है जिसे यूटिलाइज करने के लिए किसी एक्स्ट्रा जीन के एक्सप्रेशन की ज़रूरत नहीं है, कॉन्स्टिट्यूटिव जीन के प्रोडक्ट्स के थ्रू ये ईजिली एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए सेल कभी भी जब ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों प्रेजेंट होता है तो ग्लूकोज को यूज़ करना ज़्यादा प्रेफर करता है। इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि सेल में जब ग्लूकोज के साथ साथ दूसरे सेकेंडरी शुगर्स प्रेजेंट होंगे, लैक्टोज, एराबिनोज या दूसरे शुगर प्रेजेंट होंगे, तो कैटाबोलाइट रिप्रेशन मैकेनिज्म जो होगा वो सारे जीन के एक्सप्रेशन को रिस्ट्रिक्ट कर देगा जो इन सेकेंडरी शुगर्स के कैटाबॉलिज्म के लिए ज़रूरी होंगे, ताकि सेल जो है ऐसे कंडीशन में ग्लूकोज को ही as a carbon source prefer करे। इस ओवरऑल मैकेनिज्म को कैटाबोलाइट रिप्रेशन बोलते हैं। ये एक क्वेश्चन है CSIR जून 2011 का। क्वेश्चन थोड़ा ओल्ड है लेकिन इससे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन है कि E. coli के दो कल्चर हैं, ए और बी। यहाँ पे ए और बी। कल्चर ए को आईपीटीजी के प्रेजेंस में ग्रो किया गया, जबकि कल्चर बी को नॉर्मल मीडिया में ग्रो किया गया। इस, इन दोनों कल्चर्स को फिर फ्रेश मीडिया में इनोक्यूलेट किया गया जिसमें लैक्टोज प्रेजेंट था। फिर क्या देखा गया कि कल्चर ए के केस में जो E. coli सेल्स थे वो लैक्टोज को एफिशिएंटली यूटिलाइज कर रहे थे, लेकिन कल्चर बी के केस में ऐसा नहीं हो रहा था। इस तरीके से लैक्टोज को वो यूटिलाइज नहीं कर पा रहे थे।
इसके चार पॉसिबल रीजंस दिए गए हैं इन चार पॉइंट्स में और हमें जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से चूज करना है। पहला ऑप्शन है pre treatment with IPTG has resulted in a mutation as a result of which lac operon is constitutively expressed. तो पहला ऑप्शन ये है कि जब पहले ऑप्शन के हिसाब से इनिशियली जब हमने आईपीटीजी से ट्रीट किया कल्चर ए को, उस दौरान आईपीटीजी के कारण lac operon के जीन में किसी तरीके का म्यूटेशन हो, हुआ होगा जिसके कारण lac operon जो है वो कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्सप्रेस हो रहा है। तो ऑप्शन ए गलत है क्योंकि आईपीटीजी के केस आईपीटीजी के कारण lac operon के जीन में इस तरीके का कोई म्यूटेशन नहीं होता है, किसी तरीके के चेंजेस नहीं होते हैं। आईपीटीजी एक सिंपल इंड्यूसर है जो कि रिप्रेसर प्रोटीन पे एक्ट करके रिप्रेसर को इनएक्टिव करता है। Option B, IPTG has made the cell membrane more porous to small molecule and so lactose is taken up more efficiently by A as compared to B. Option B के हिसाब से जब आईपीटीजी से ट्रीटमेंट हुआ ए में, तो इस कल्चर में जो E. coli cells थे उनके सेल मेम्ब्रेन में पोर्स फॉर्म हो गए आईपीटीजी के कारण। जब इन्हें इनोक्यूलेट किया गया फ्रेश मीडिया में तो इन पोर्स के कारण लैक्टोज का अपटेक जो था वो बहुत ईजिली हो रहा था E. coli cells में इन कंपैरिजन टू बी, जहां पे आईपीटीजी का ट्रीटमेंट नहीं हुआ था और कोई पोर का फॉर्मेशन नहीं हुआ था। तो ऑप्शन बी जो है वो भी गलत है क्योंकि आईपीटीजी का ऐसा कोई इफेक्ट नहीं होता है सेल मेम्ब्रेन पे, किसी तरीके का पोर फॉर्मेशन नहीं होता आईपीटीजी के कारण, इसलिए ऑप्शन बी जो है हमारा वो भी गलत है। Option C, in culture A lactose permease was induced to a high level during pre-treatment with IPTG, which allowed the preferential uptake of lactose. Option C के हिसाब से जब हमने इनिशियल स्टेज पे आईपीटीजी से ट्रीट किया कल्चर ए को, उस दौरान आईपीटीजी क्योंकि हमारा आर्टिफिशियल इंड्यूसर है, एलोलैक्टोज के कंपैरिजन में ये lac operon को ज़्यादा एक्सप्रेस कराता है, लार्ज अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बनवाता है। तो उस कंडीशन में जब हमने इनिशियली आईपीटीजी से ट्रीटमेंट किया तो उसी दौरान lac operon के सारे जीन प्रोडक्ट्स ज़्यादा अमाउंट में बने होंगे, including lac permease. Lac permease ज़्यादा हाई कॉन्सेंट्रेशन में सेल में प्रेजेंट होगा और जब इन सेल्स को हमने फ्रेश मीडिया में इनोक्यूलेट किया जिसमें लैक्टोज प्रेजेंट था, वो सेल बहुत एफिशिएंटली लैक्टोज को अपटेक करके उसे यूटिलाइज करके lac operon के जीन्स को एक्सप्रेस करना स्टार्ट कर दिए होंगे और लैक्टोज को एफिशिएंटली यूटिलाइज कर रहे होंगे। जबकि बी में आईपीटीजी का कोई ट्रीटमेंट नहीं था तो इस तरीके का कोई lac operon के जीन का प्रोडक्ट्स नहीं बने होंगे और जब इसे लैक्टोज कंटेनिंग मीडिया में इनोक्यूलेट किया गया तो ये कल्चर जो थे वो उन्होंने लैक्टोज को एफिशिएंटली यूटिलाइज नहीं किया। ओके, तो ऑप्शन सी जो है इट मेक्स सेंस कि हाँ lac operon के जो नॉर्मल रेगुलेशन है उसे ये जस्टिफाई कर रहा है। अब एक बार ऑप्शन डी देखते हैं। In culture A, IPTG activated a receptor which bound lactose more efficiently, thereby triggering a signal.
इसके हिसाब से कल्चर ए में क्या हुआ होगा, जब आईपीटीजी से ट्रीटमेंट हुआ तो उसने कुछ एक पर्टिकुलर रिसेप्टर को एक्टिवेट किया होगा जो कि लैक्टोज को बहुत ईजिली बाइंड करके उसे अपटेक करने में हेल्प करता होगा। तो ऑप्शन डी जो है वो भी गलत है क्योंकि आईपीटीजी सिंपली एक इंड्यूसर की तरह काम करता है। इसका रोल सिंपली लैक्टोज की तरह ही है जो सेल में एंटर होगा और एलोलैक्टोज की तरह रिप्रेसर प्रोटीन से बाइंड करके उसे इनएक्टिवेट करेगा। इसका किसी तरीके का कोई रिसेप्टर को एक्टिवेट करके लैक्टोज के अपटेक में कोई रोल नहीं है। ऑप्शन डी भी हमारा गलत है। तो ओवरऑल सारे ऑप्शंस अगर देखे जाएं तो ऑप्शन सी जो है वो सही है और इस क्वेश्चन को आप इजीली ये वीडियो देख के भी बहुत आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सो, यहाँ पे इस क्वेश्चन से ये भी क्लियर हो गया कि किस तरीके से आईपीटीजी के कारण lac operon के जीन्स जो हैं वो high level of induction show करते हैं, ज़्यादा अमाउंट में एक्सप्रेस होते हैं और ज़्यादा amount of lac operon products बनाते हैं। ये क्वेश्चन भी CSIR जून 2016 का है और ये एक बहुत ईजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग E. coli को एक ऐसे मीडिया में ग्रो कराया गया जिसमें ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों ही प्रेजेंट हैं। अगर ग्लूकोज डिप्लीट हो जाए तो उस कंडीशन में बीटा गैलेक्टोसाइड के एक्सप्रेशन में क्या चेंजेस आएंगे। सो मोस्ट ऑफ द लोगों ने जिनका lac operon का कॉन्सेप्ट तो क्लियर होगा लेकिन उन्होंने अगर अलर्टनेस मेंटेन नहीं की होगी, उन लोगों ने इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व किया होगा। उन्होंने सोचा होगा कि ग्लूकोज और लैक्टोज जब दोनों प्रेजेंट हैं और पहले ग्लूकोज डिप्लीट हो गया तो अब लैक्टोज को यूटिलाइज करने के लिए सेल में lac operon स्विच ऑन हो जाएगा, यानी कि lac operon के जीन प्रोडक्ट्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे। अब जीन प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं? Beta galactosidase, lac permease and beta galactoside transacetylase enzyme. So लोगों ने beta galactosidase and beta galactoside transacetylase के साथ इस बीटा गैलेक्टोसाइड को कंफ्यूज किया होगा और ऐसे कंडीशन में मोस्ट ऑफ द लोगों ने ऑप्शन टू को टिक किया होगा। बट एक्चुअली ओवरऑल ये क्वेश्चन ही गलत है क्योंकि लैक्टोज के प्रेजेंस में बीटा गैलेक्टोसाइड करके कोई ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म नहीं होता है, इसलिए इस केस में किसी भी ऑप्शन पे टिक करो, इसमें लोगों को मार्क्स मिले ही होंगे। हाँ, अगर बीटा गैलेक्टोसाइड के जगह पे बीटा गैलेक्टोसिडेज लिखा होता या बीटा गैलेक्टोसाइड ट्रांसएसिटाइलेज लिखा होता तो यहाँ पे इस केस में ऑप्शन टू जो होगा वो करेक्ट होगा।
Thank you so much for your patience. I hope this video was useful. If you have any question, please feel free to comment in the comment section. Also, do not forget to like the video and subscribe my channel to get updates on my latest lecture videos. Thank you.